नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर इरशाद खानम आज कुछ समस्याओं के समाधान के साथ मैं आपके समक्ष मौजूद हूँ। बहुत से लोगों ने कमेंट्स बॉक्स में ये कमेंट्स डाली थी कि वो पड़ोसियों से परेशान हैं। उन्होंने अपनी अलग अलग समस्याएँ शेयर की थी और ये कहा था कि मैं उसका समाधान बताऊँ कि वो उसके लिए क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको उनकी जो समस्याएँ, जो उनके कमेंट्स हैं, वो बता देती हूँ कि किसने क्या कमेंट्स करके अपनी समस्याएँ बताई हैं और सब लोगों का फिर एक साथ में समस्या का समाधान जो है वो आपको बता दूँगी। चलिए हम देखते हैं पहला आ, सवाल जो पड़ोसियों से परेशान हैं उन्होंने जो भेजा था। मीम मेरा घर गांव से थोड़ा दूर खेत में है और उस रास्ते पे पूरे मोहल्ले के लोग शौच करते हैं, जिससे बहुत गंदगी फैलती है और हमें उसी रास्ते से पानी लेना होता है, पर सरपंच भी कोई मदद नहीं कर रहा है। अब मैं क्या करूं, प्लीज़ बताएं, मैं बहुत परेशान हूँ। अब ये दूसरा बात देखते हैं हम क्या परेशानी शेयर की है। मेरे पड़ोसी ने मेरे घर के गेट पर गोबर की ढेरी लगा रखी है और कहाँ शिकायत करूं, मैं गरीब परिवार से हूँ और वीक हूँ, क्या करूँ। वो दो भाई हैं, मैं अकेला हूँ, घर में माँ है माँ है बस, कोई मेरी सुनता नहीं, बहुत डिप्रेशन में हूँ। तीसरे ने भी यही कहा है कि सेम उसकी भी यही एक प्रॉब्लम है। फिर एक ने और अपनी परेशानी शेयर की है। मैम मेरी एक पड़ोसी है, वो हमेशा हम लोगों से लड़ती रहती हैं और गंदी गंदी गालियाँ देती हैं, क्योंकि हम लोगों के घर में काफ़ी सारे पेड़ हैं और जो पेड़ हैं उन उनके जो जड़ है वो उसका घर तोड़ देगा ऐसा बोलती हैं, जबकि उसका घर से पहले हम लोगों का घर बन रहा बना है और पेड़ भी लगा था और जो पेड़ का फल होता है वो उधर गिरता है तो उसकी बाउंड्री में या उसकी साइड में जब गिरता है तो वो फ्रूट तो ले लेते हैं, लेकिन वो हमसे पेड़ की वजह से लड़ाई झगड़ा करते हैं। सारा कचरा जो है वो हम लोगों के आंगन में फेंक देती हैं, कभी-कभी तो मेरी अम्मी के ऊपर फेंक देती हैं और गालियाँ देती हैं, बहुत तकलीफ़ होती है, क्या करें। अगला, मैडम मैं एक ग्राम निवासी हूँ और मेरे घर के सामने मेरे पड़ोसी के प्लॉट पड़ा है छः हज़ार स्क्वायर फीट का, बट पूरा प्लॉट छोड़कर मेरे दरवाजे के सामने कचरा फेंक देता है। कई बार मैंने उससे बात की तो बोलता है कि मैं यहीं फेंकूँगा, मैं बहुत परेशान हूँ, क्या करूँ, please reply me quick fast. फिर अगला उन्होंने अपनी दिक्कत भेजी है कि मैम मैं रेंट पर रहती हूँ, पड़ोसी रोड पर पानी फैला फेंकते हैं और वो पानी मेरे घर के सामने मतलब बहता रहता है, जिससे मलेरिया डेंगू होने का डर है, तो मैं क्या करूँ। इसके अलावा भी बहुत सारे कमेंट्स हैं, तो इन सारे सवालों के जवाब एक ही हैं। इन सारे कमेंट्स को देखकर आपको ये पता चल गया होगा कि अमूमन जो पड़ोसी हैं उनके साथ क्या-क्या परेशानियाँ होती हैं। देखिए, ज़्यादातर पड़ोसियों से हमें क्या समस्या होती है, या तो वो हमारे घर के बाहर कचरा फेंक देते हैं, या हमारे घर के बाहर गंदगी कर देते हैं, या फिर वो हमारे घर के बाहर पानी निकासी का रास्ता खोद देते हैं, या कोई ऐसा सामान हमारे घर के बाहर पटक देते हैं जिससे हमारी आवाजाही जो है वो रुक जाती है। कई बार ऐसे पड़ोसी भी मिल जाते हैं जो बिना बात के गाली गलौज करते हैं। आपकी छत और उनकी छत लगी हुई हो तो आपकी छत पे कूद जाते हैं, या कुछ इस तरह की हरकतें करते हैं कि किसी न किसी वजह से वो आप लोगों को परेशान कर सके। ये तो कुछ ऐसी समस्याएं थी जो लोगों ने पूछी थी कमेंट्स करके और मैंने आपके साथ शेयर की है। इसके अलावा भी बहुत सारे कमेंट्स थे, मैं सभी को यहाँ पर वीडियो में नहीं ला पाई हूँ। तो सब लोगों की समस्या का एक ही हल है और वो क्या हल है उसी पर हम आज चर्चा कर रहे हैं। उच्चतम न्यायालय ने भी इन समस्याओं से संबंधित कई मामलों में ये डिसीजन दिया है कि आर्टिकल 21 यानी कि हमारे देश के संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत स्वच्छ वातावरण में रहना व्यक्ति का मौलिक अधिकार है। स्वच्छ वातावरण में रहे, बिना शोरगुल के रहे और अपनी इच्छा अनुसार एकांत में रहना भी उसका मौलिक अधिकार है। और पड़ोसी जो है ये सारी हरकतें करके उसके मौलिक अधिकारों का हनन कर रहा है। अगर आपके आसपास भी ऐसे पड़ोसी हैं और आप अपने पड़ोसियों से परेशान हैं तो आप उनके ऊपर क्या कार्रवाई कर सकते हैं। सबसे पहले कार्रवाई है, आप अपने नज़दीक के या आपके एरिया का जो थाना लगता है उस थाने में एक लिखित शिकायत दर्ज कराएं। आप बहुत से लोगों ने मुझसे ये भी पूछा है कि शिकायत या आवेदन कैसा होता है।
एक नॉर्मल सादे कागज़ पर आप थाने का जिस भी अधिकारी के नाम, जैसे थाना है तो आप थानेदार के या टीआई के नाम लिखेंगे तो आप उसके नाम एक आवेदन लिख दीजिए। एक सिंपल सा कागज़ पे भी लिख सकते हैं, अपनी समस्या उस पर लिख के, और वो आवेदन आप थाने पर देकर आ सकते हैं। उसकी एक पावती आप ज़रूर लेकर आएँ ताकि आपके पास एज ए प्रूफ ये रहे कि आपने थाने में आवेदन दिया था। अगर आप ये नहीं कर सकते, आपको आवेदन लिखना समझ में नहीं आ रहा है, तो आप किसी वकील के माध्यम से भी उस आवेदन को लिखवा सकते हैं। आप ये हो गई आपकी पहली प्रोसेस कि आपको एक आवेदन थाने में देना है। थाने में जब आप आवेदन दे देते हैं तो फिर वहाँ पर एक जांच होती है और जांच में ये देखा जाता है कि आपकी जो समस्या है वो वास्तव में समस्या है या नहीं है, और अगर समस्या है तो उसका निराकरण भी किया जाता है। पर कई लोगों ने ये भी कमेंट्स करके कहा है कि उनकी शिकायत करने के बावजूद अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। अगर ऐसी कंडीशन आपके साथ भी है तो आप थाने के अलावा आप और क्या कर सकते हैं, आप एसपी ऑफिस में जाकर भी आवेदन दे सकते हैं। एसपी ऑफिस में आवेदन देने के बाद भी अगर कार्रवाई नहीं होती है तो फिर आपके लिए एक ऑप्शन और बचा है कि आप बग़ैर इंतज़ार किए सीएम हेल्पलाइन के ऊपर भी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। सीएम हेल्पलाइन में आपकी शिकायतों को ज़रूर सुना जाएगा और वहाँ से आपको मदद मिलेगी। अगर कोई महिला है और महिला ऐसे पड़ोसियों से पीड़ित है, जैसे कई कमेंट्स ऐसे भी आए हैं जिसमें महिला रह रही है और पड़ोसी परेशान कर रहे हैं, तो ऐसी महिलाएं जो है वो महिला आयोग में भी शिकायत दर्ज करा सकती हैं। तो एक पड़ोसी से परेशान व्यक्ति के लिए बहुत से विकल्प हैं, जैसे वो बिना समय गंवाए थाने में जाकर एफआईआर दर्ज करा सकता है, एक आवेदन दे सकता है। और अगर मानसिक रूप से आप इतने परेशान हैं, पड़ोसी आपको शारीरिक रूप से या मानसिक रूप से परेशान कर रहा है और पुलिस भी आपकी शिकायतों को नहीं सुन रही है, तो आप एसपी ऑफिस में आवेदन दीजिए। अगर वहाँ भी आपकी सुनवाई नहीं हो रही है तो आप सीएम हेल्पलाइन पे अप्लाई आवेदन कीजिए, वहाँ आपका निराकरण ज़रूर होगा। और अगर वहाँ भी आपको दिक्कत आती है तो फिर आप मानव अधिकार में भी दे सकते हैं। और इसके बाद आपके पास एक ऑप्शन और बचता है और वो बचता है न्यायालय। आप न्यायालय में भी एक आवेदन लगा सकते हैं। उच्चतम न्यायालय में भारत के संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत एक आवेदन लगा के आप वहां से भी सहायता प्राप्त कर सकते हैं। न्यायालय से आपको मदद मिलेगी और आप जो है उस रीट के माध्यम से अपने पड़ोसी से हमेशा के लिए, अपनी उस समस्या से हमेशा के लिए मुक्ति पा सकते हैं। अगर उससे आपको कोई क्षति हुई है तो अपकृत्य विधि के अंतर्गत जाके आप क्षतिपूर्ति को भी प्राप्त कर सकते हैं। तो मित्रों, ये आज के वीडियो हमारा था जो बहुत सारे लोगों के सवालों का जवाब था। तो मैं ये आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा और आपके जितने भी ऐसे सवाल हैं जो कि पड़ोसी से रिलेटेड है, पड़ोसी से संबंधित है, उनका समाधान आपका इस वीडियो में हो गया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई समस्या के समाधान के साथ। तब तक के लिए आप इजाज़त दीजिए। शुक्रिया, धन्यवाद।